गुद मॉनिंग बच्चों आप सब कैसे हो आज हम लोग जैसी आटी जाकन राची के पाटे पोस्तक पर आधारे कर्चा अस्टन के गणित विशैसे घन और घनमूल क्यू एंड क्यू गूडू प्रश्णावली 3.3 के प्रश्णों का हल समझेंगे तो आए देखते हैं हम लोग प्रश्णावली 3.3 में पहला प्रश्ण क्या है एक नमर में अभाज गुनार्खण विदी द्वारा नीनर की संख्याओं का घनमूल क्या किजे और एक नमर में है 125 तो 125 के लिए हमें अभाज गुनार्खण विदी से घनमूल यार करना है तो यह क्याTION प्रकार से लिखते हैं 5 त्योंने 5 लिखते हैं और 305 के लिए एक बाश्ण को बाहर नकाल लेते हैं यानी कि 125 का घनमूल्च फिर इसको 2 से भाग दिये वेरी 5 6 अब यह नहीं पांच से जाएगा ना दो से जाएगा और ना चाट से जाएगा इसको साथ से भाग दिये तो साथ काथ हुआ अब जो है यहां पर हम लोग लिखे 27,44,000 का घुनमूल तो इसको अम लोग जितने भी संख्याय में बाइं तरफ प्रात हुआ उसे यहां पर सजा दिये हैं और तीन तीन का जोड़ा लगाए हैं और फिर एक तीन के लिए हम लोग यहां पर उसके उसमें से एक संख्या बाहर निकाल लिए हैं तो यहां से दो बा सब्सक्राइब तो अब जो है यहां कि तेरस्वा इक संख्या गया है तो इसको यहां से बागते हैं तो अब जो है यहां कि तेरस्वा एक तीस का जो है घनमूल हो गया यहां पर माइनस है प्रस्ट में तो माइनस जो है तो इसका हो गया 131 का हो गया घनमूर 11 पर तो यहां माइनस है इसलिए यहां पर चार नमर का प्रस्ट है माइनस 32768 तो इसको हम पहले हां इस प्रकार से भाग दिये तो यह वह हो गया 16384 फिर दो से किये तो यहां पर यहां पर निखा सके हैं तो इसका है क्या करना है इसको है लिखना है और यहां पर इसका हमके तो जो है गनमूल निकाल चुके हैं तो इसका गनमूल के जो संख्याएं हैं उसको हम लोग आपर यहां इसका हो गया माइनस एक और इसको अम लोग सजाकर लिख दिये हैं तो देखी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस गारा बारा तेरा चल्दा पंद्रा पंद्रा सबस्क्राइब मैनस डोख माउनस दो को ओढ़ा हैं उसका तहीं हो धोंड़ा फिर यह जब और आप्र एक और दू धुसरा होगा और चोंड़र केंद हो गया कौना थे थी आलकु समझते अंद सब्सक्ण तो हमें अबाद जी द्वारा जो है 27 बटा चौसर का भनमूल करना है तो सबसे पहले हम लोग 27 का भनमूल प्राफ करते हैं देखिए यहां पर 3 से भाग दिये तो 9 बार गया फिर 3 से दिये तो 3 बार गया यानि कि 27 का भनमूल हमें इस प्रकार से सजाएं तो सबसे पहले सको भाग के लिए पर तीन को बाहर निकाले हैं परतिक तीन की लिए एक तो हमें 27 का घंदमूल प्रापवर तीन और चार यानि कि 27 बड़ा 64 का घंदमूल कितना हो जाएगा तीन बड़ा चार तो इसके 6 नंबर के प्रस्ट का हल्कों समझते हैं तो बच्छे अच्छाओं के हल्कों समझते हैं तो देखिए यहां पर छे नंबर में है उपर है सब्सक्राइब तो इसको अच्छाओं प्रकास से लिखें और चार यहां पर तीन लिखें कि हम इसको उपर नीचे अलग अलग करती हैं ताकि हम लोग प्रकास से पहले हम लोग इसको तीन से वागते हैं यहां कितना बच गया एक और यह ची होगिया तीन है तो तीन है तो तीन के तीन इसी प्रकास से हम लोग इसको फिर से भाग दे इन से तो हो गया फिर तीन से कर लेते हैं तो इसको लोग उनतीस यहां प्रकास से सजाते हैं पर निनिस के लिए हम लोग है सहां हम पर माइनस एक का होल क्युबिक देते हैं इस प्रकार दो प्रक्राइब सजा दिए सब्सक्राइब कर दो के हलको सब्सक्राइब कर दो के हलको समझते हैं दो नंबर में दिया गया है निकाला है जैसे दिया गया है सुन्य दस्मलो सुन्य सुन्य एक साथ दो आठ तो इसको अलग अलग जो है खनमोल निकालेंगे पहले दो से भाग दिया फिर दो से के तो सब्सक्राइब अब देखें कि यहां पर लोगो दस लाग दिया गया है तो दस लाग का इसमों हम दो से आपको कम कर देना है तो यहां पर पांस हो गया फिर यहां पर चाट हो गया फिर यहां तीन प्राका निकाले अब लोग यहां पर इसको लिखते हैं अप प्रठ्यें संख्या के लिए एक संख्या निख्या निकाळए तो और इसको फुनाख जो चार जो गया और तीन को गुनाख 10 ऑप प्रस्न का हल को समझते हैं तो इसको यहां तक दाग होगा तो अब हम लोग जो है इसके दो नमर के प्रस्न का हल को समझते हैं तो अब प्रस्न संक्याथ 2 के दो नमर के हल को समझते हैं दो नमर में है सुन्य-दस्म लोग सुन्य-चुन्य-थिन-थिन-थिन-थिन-थाथ-पाँच एक बात यार रहतना है सुन्य के बाद जो भी संक्याएं है उसे एक एक करकर पढ़ना चाहिए ठीक है जैसे यहां पर सुने सुने तीन साथ पाँच ऐसे पढ़ना इसे नहीं पढ़ना है तो हम लोग इसका कैसे घ्रमून निकालेंगे स्फ्जीए उपने संख्या में संख्या है 1 हम लोग उतने संख्या में सुने दिए ठीक है और आप भी इत ऊपर वाले संक्या का पांच से नहीं जाए तो तीन सी की तो तीन नव सताइस हो गया फिर नौ हो गया अब इसे अगर दस लाग दूए है इसको हम लोग दो से करेंगे तो काफी लगा हो जाएगा बच्छों इसलिए हम लोग दस से करने का एक फाइदा यह है कि हम लोग कियोवाल और सुनिकी संख कि क्या निकालना है इसका घनमूल निकालना है तो संख्या इंदर बाइन करवा है और नीचे करें तीन फंटीन तो तो तीन फिर गुना लिख के और निचे हम लोग दस नमें टीन का जोरा लगये लिए और दस झेट का यह जोरा हो गया तो उपर इसकों आप भाग कर देंगे तो प्राथ होगा सुन्य जस्मलों सबस्क्राइब 168 इसको प्रकार से लखते हैं। अब हुपर वाली है बढ़ एक लितरी संख्या नीचे लिख दिए धिये 6 तो पहले संख्या उपर वाली है 32 चाहर सब्सक्राइब तो दो से किये तो दो सब्सक्राइब तो दो से कितना है एक दो तीन चार पांट शे साथ आठ नौ दस लिगारा बारा तेरह चौदा पंदरा तो नहीं पाफ फूरा फिर नीचे एक हजार तो इसका अम लोग इसको दो से कर सकते हैं तो यह लोग आसान है दस करना तो दस रिकिया से एक एक करके सुने आपको काम कर देना है इसके पिछले वाले जो दो नौबर अब का था उसन्हें पिता पर दस हो QUE यह पिती सब्सक्राइब निकाल लिए अब इसको गुना कीजिए दो गुना दो चार चार गुना दो आठ गुना दो बत्तिस और नीचे दस है तो बत्तिस को दस से भाग दिये तो कितना हुआ अब बच्छो अब प्रस्न संक्या तीन के हल को समझते हैं तो इस प्रकार के संक्या में हम लोग पहले ही देख चुके हैं विए मानके चलते हैं जैसे माना पहरी शंक्या 2x दूसरी संक्या 3X और तीसरी संक्या 4X और प्रस्मेस से जो है इनके घं का योग यानिकी 2XQ प्लस 3XQ प्लस 4XQ बरावर यह संक्या याए 0.334125 तो इसका घं निकाओ देते हैं तो यह होगे 8XQ इसका यह होगे 27XQ और यह होगे 64XQ बरावर 0.334125 तो इसको जोड़ दिये तो 99XQ प्राफ हुआ और यहाँ दसमलों हटाने के लिए दसमलों के बाद जितनी संक्या एक लिक उतना सुन्य लिग देते हैं तो यहाँ पाद 6 है तो यहाँ लिग दिये अब यहाँ पर जो है इसको काड़ दिये तो यह कटा 3375 से तो अब 3375 और यहाँ पर हो गया 10 लाग तो इसका जो है अलग अलग घंवल निकालना है तो इसका गंवल जो है निकाल लेंगे तो हम लोग प्राफ होगा 15 गुना 15 गुना पंद्रह और इसका तो पिछले जो इसके संग बनाए उसमें देख चुके हैं इसमें छेट दस हमें प्राफ होता है इस प्रकार से हमें प्राफ हुआ तो इसका हो गया दस गुने दस है नहीं की 100 तो उपर हो गया एक तीन ठो के लिए एक ठो निकाल दिये संख्या तो पंद् इस दसन्वाब एक पांच तो इसको खुना कर दिख हो गया सुने दस्वाफ तीन जिरो दूसरी संख्या थ्री एक्स है तो तीन के साथ में जिलो पंट्वांक फाइइक तो तो पॉर पाइड दिखते हैं तो देखा जीकता है एक घन का आयतन 24389 अवलिग 729 मीटर ड्यू है घं की भुजाएं याद किजिए तो यहां पर हम लोग इसको इसका घंपनोल लिकालना है तो हम लोग यहां पर इसको उपर नीचे अलग अलग लिख दिये और इसका निकाले 2400 या इसको 29 से भाग दे तो 841 मेरा फिल्ट इसके तो तुद्धिस मेर ठीक है और साथ 29 के लिए 3 से भाग के दो 243 आया प्रीकिति से ज़ल्टिंश के तो 27 फिर तीन से के दो 9 फिर प्रकार से अम लोग को जो संख्या प्राप्ट हुआ तो ऊपर में प्राप्ट हुआ तो उपर में तीन ही है तो निकाल दिए और यहां तीन और तीन निकाल दिए तीन और तीन गुना के तो नौ हो गया उपर उन्तीस है तो यहनि कि घं की भूजा हमें कितना प्राफ्थ हुआ तो अब हम लोग बच्चो प्रसन संक्या 5 का हल को समझते हैं प्रसन संक्या 5 का हल को समझते हैं पांस नमा में दिया गया है बद्तिस अजाग साथ सौ आट सतक का घं मूल गया तीजिए और इसका उभ्योग करके 32.768 का घं मूल जोड सुनिय दसमूल सुनिय तीन दो साथ भी कम निकालना है तो इसका पर निखाल ली दो सेन्य कम 122020 करते भार्द चैज से कि तो तो प्रतिस्ट दो से कि थाइंश बार फिर दो से मारा कुना करके लिखे से और उसल्त तिन और दो को बाहर निकाल लिए तो हमारे पास किने से क्या है? तो वह सब्सक्राइब और दूने चार चार दूने 8 एक आंसर हो गया अब इसको लिए नहीं इसको लिए हमें इसका मान घ्यार करना स्टारा यह और यहां चुक्स्का मान इक पहले निकाल चुके हैं इसका तो बच्चों आज के वीडियो में हम लोगों ने प्रसुनावली तीन में सभी प्रसुनों का हल को समझा जदी आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें जदी आप पहली बार मारी चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को अपस्टे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अब लोग करूं तो आप पुस्तों झाल